हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में एनालाइज करेंगे डिटेल में निफ्टी फिफ्टी और बैंक निफ्टी को कि कल ये किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं, क्या सिनेरियो, क्या प्राइजेशन निकल कर आया है आज के मूवमेंट के बाद। साथ ही देखेंगे फिन निफ्टी को भी, क्योंकि कल है फिन निफ्टी का एक्सपायरी, तो देखेंगे किस तरह से कल फिन निफ्टी परफॉर्म कर सकता है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और जो टेलीग्राम चैनल है अगर आप learning पर्पज से ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना एनालिसिस। और यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे बैंक निफ्टी को। तो बैंक निफ्टी अगर बात करें तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो 800 पॉइंट गैप अप ओपन हुआ। ओपन होने के बाद जो है काफ़ी अच्छा पॉइंट अपसाइड देखने को मिला है और इसका जो ऑल टाइम हाई था 46,370 अराउंड लेवल, इसको भी ये ब्रेक कर चुका है और कैंडल भी क्लोज यहाँ पर कर चुकी है। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहली चीज़ जो आज की कैंडल बनी है, इस कैंडल का हाई और इस कैंडल का लो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगर इस कैंडल का हाई और इस कैंडल का लो ब्रेक नहीं होगा तो हो सकता है मार्केट यहाँ पर टाइम स्पेंड करना स्टार्ट करे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर हाई ब्रेक करेगा तभी हमें यहाँ पर मूव देखने को मिल सकता है अपसाइड के लिए, अगर लो ब्रेक करेगा तो फिर यहाँ पर डाउन साइड का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो डाउन साइड यहाँ पर हमारे पास जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो है forty five, forty five thousand का राउंड नंबर और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 45,500 का राउंड नंबर, यानी कि आज की कैंडल का जो लो है। देखना ये है कि यहाँ पर ये जो ब्रेकआउट क्या है इसको सस्टेन कर पाता है या नहीं। हो सकता है यहाँ पर टाइम स्पेंड करे और उसके बाद ब्रेक करे, या फिर यहाँ पर टाइम स्पेंड करने के बाद हो सकता है डाउन आए, इस गैप को फिल करे और फिल करने के बाद यहाँ से मूव करे। क्योंकि अभी जो प्राइस एक्शन है वो क्या है, यहाँ पर प्राइस एक्शन देखिए फ्रेंड अभी भी क्या है अपसाइड के लिए। हो सकता है प्राइस यहाँ पर थोड़ा सा डाउन आए, डाउन आने के बाद फिर से मूव करे। तो इंपॉर्टेंट हमारे पास ये वाला एरिया होगा, ध्यान रखिएगा 45,000 का राउंड नंबर। बेयरिश का व्यू हम कब रखेंगे, जब यहाँ पर कोई बेयरिश कैंडल देखने को मिलेगी या फिर यहाँ पर कोई प्राइस एक्शन दिखाई देगा डाउन साइड के लिए। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखकर, ध्यान में रखकर चलनी है। चलिए इसको रिमूव कर देते हैं। अब चलते हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम पर और कल के लिए नए लेवल्स को मार्क कर लेते हैं। एक सेकंड, यहाँ पर चार्ट को सेट कर लेते हैं। तो प्राइस ने काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखा दिया है आज, काफ़ी अच्छी रैली देखने को मिली है। और जो फर्स्ट कैंडल बनी थी, अगर आप देखो कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर ये कौन सी कैंडल है ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर ये जो कैंडल बनी है ये कैंडल है ड्रैगन फ्लाई डोजी। ये कैंडल कौन सी है, ड्रैगन फ्लाई डोजी कैंडल। अब यहाँ पर देखिए इस कैंडल का फर्स्ट कैंडल का हाई ब्रेक हुआ, एक मूवमेंट दिया अपसाइड, हाई लगाया 45,824 के आसपास और यहाँ से रिजेक्शन फेस किया, डाउन आ गया। लेकिन अगर देखें तो यहाँ पर ये जो एरिया था, इस एरिया पर क्या बना लिया, सपोर्ट, यानी कि जहां पर मार्केट ओपन हुआ था उसी के आसपास आया, सपोर्ट लिया और एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें यहाँ पर अपसाइड देखने को मिला। लगातार यहाँ पर बनी है ग्रीन कैंडल, एक भी रेड कैंडल नहीं बनी है 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर बैंक निफ्टी में। अगर आप 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर भी देखोगे तो प्राइस एक्शन बना बनाकर मूवमेंट दिखाया है अप साइड के लिए। और देखिए फ्रेंड, जो मेरा व्यू था मैंने आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर भी पोस्ट कर दिया था कि मेरा व्यू क्या है अप साइड के लिए है। तो फर्स्ट टारगेट जो था वो था 46,000 का राउंड नंबर और उसके बाद एक लेवल दिया था मैंने 46,100 राउंड नंबर। और देखिए टेलीग्राम चैनल पर यह भी पोस्ट किया था कि आप क्या करोगे, अपने एसएल को ट्रेल करते रहोगे। तो किसने कितने पॉइंट कैप्चर करे फ्रेंड जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर काफ़ी अच्छा मूवमेंट आज हमें देखने को मिल चुका है। तो कल के लिए जो भी हम ट्रेड प्लान करेंगे वो हम करेंगे छोटी क्वांटिटी से, चाहे वो अप साइड ले हो चाहे वो डाउन साइड ले हो। बेरिश का फिलहाल कोई भी व्यू नहीं है जब तक यहाँ पर हमें प्राइस एक्शन नहीं मिलता है या फिर यहाँ पर कोई बेरिश कैंडल देखने को नहीं मिलती है। यानी कि अगर कोई प्राइस एक्शन दिखाई देगा तभी सिनेरियो हम देखेंगे डाउन साइड के लिए। और फिलहाल मेरा व्यू रहेगा अप साइड के लिए, हो सकता है प्राइस डाउन आए, डाउन आने के बाद अगर सपोर्ट बनाएगा तब मैं यहाँ से अप साइड का ट्रेड प्लान करूंगी, डाउन साइड का मेरा कोई भी व्यू नहीं है, तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो देखिए इंपॉर्टेंट हमारे पास यहाँ पर आज का हाई इंपॉर्टेंट होगा, यहाँ पर 46,483 का लेवल ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर आज की कैंडल का लो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। एक सेकंड, यहाँ पर 45,500 का राउंड नंबर और बीच में देखिए जो हडल है वो है हमारे पास यहाँ पर 600 का राउंड नंबर, ये हमारे लिए एरिया इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ पर सबसे पहले ये वाला 950 और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर अगर मार्क करूँ तो 46,000 का राउंड नंबर। तो ये एरिया हमारे लिए क्या काम करेगा, सपोर्ट का, अगर प्राइस डाउन आता है इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर अगर मार्क करें तो ये वाला लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा 45 to 30 around level, 45 sorry 45,830 का लेवल, एक लेवल ये हमारे लिए होगा। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये लेवल 45,650 अराउंड लेवल। तो ये कुछ लेवल्स हैं, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा डाउन साइड के लिए। अब यहाँ पर देखिए अप साइड के लिए इस एरिया से ये जो रैली आई है 46,000 के एरिया से, तो देखिए बीच में जो लेवल होगा अगर हम मार्क करें तो यहाँ पर ये वाला लेवल निकल कर आ रहा है हमारे पास 280 अराउंड लेवल। ये मैंने क्यों निकाला है, क्योंकि देखिए ये ये जो कैंडल है ये एक वॉलेटाइल कैंडल है। इस कैंडल में क्या है, अप साइड से भी जो है रिजेक्शन है और डाउन साइड से भी रिजेक्शन है। तो ये एरिया हमारे लिए थोड़ा सा जो है साइडवेज एरिया होगा, यानी कि अगर प्राइस यहाँ कहीं पर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद अगर ब्रेक करेगा, लो ब्रेक करेगा, तब हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। हो सकता है प्राइस यहाँ पर ओपन होने के बाद एक रेंज बनाए यहाँ पर और उसके बाद ब्रेक करें। तो इन सारी चीज़ों का ध्यान रखिएगा। इंपॉर्टेंट हमारे पास क्या हर्डल है, फोर्टी फोर्टी सिक्स टू एट्टी का लेवल। अगर इसको ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास जो लेवल निकल कर आएगा वो होगा forty six forty six one eighty five के आसपास का लेवल, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो एरिया नजर आ रहा है वो है forty six thousand eighty round level. तो ये कुछ लेवल से फ्रेंड ध्यान रखिएगा इनको, ये इंपॉर्टेंट लेवल से सारे के सारे। तो यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, प्राइस लेवल लगा देती हूँ। ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा 180 और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 4680 के आसपास का और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 46,000 का राउंड नंबर। इसको मैं मार्क कर देती हूँ तो आपके लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा समझना कि ये हमारा सपोर्ट का एरिया है। यहाँ पर ये अगर इसको ब्रेक करेगा तो यहाँ पर 46,830 राउंड लेवल। तो ये कुछ लेवल से डाउन साइड के लिए। अब हम बात करें अगर अप साइड के लिए तो देखिए प्राइस अगर यहाँ कहीं पर ओपन होने के बाद, क्योंकि देखिए जो मेरा व्यू है, अगर प्राइस यहाँ ओपन होता है तो थोड़ा सा डाउन आए, डाउन आने के बाद ब्रेक करे, तब यहाँ पर अच्छा खासा मूव हमें देखने को मिल सकता है। अदरवाइज यहाँ पर क्या होगा कि अगर यहाँ ओपन होने के बाद डायरेक्टली ब्रेक कर रहा है तो देखिए हमारे पास फिर अपसाइड के लिए कोई भी टारगेट नहीं है, तो प्राइस किस लेवल तक जा सकता है, कहाँ से रिजेक्शन ले सकता है, ये बता पाना बहुत मुश्किल है। तो हमें क्या देखना होगा, कैंडल्स को। कैंडल्स को देखते हुए हमें अपसाइड का ट्रेड प्लान करना है, क्योंकि हमारे पास टारगेट नहीं है। अगर प्राइस यहाँ और रुकने के बाद अगर देखिए यहाँ कहीं पर सपोर्ट बनाने के बाद अगर मूव करेगा तो यहाँ पर सपोर्ट बनाता है तो यहाँ से हम ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो फर्स्ट टारगेट क्या हम लेकर चलेंगे, 46,500 अराउंड लेवल। तो ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक करेगा तो अब देखिए हमारे पास टारगेट नहीं है तो हम यहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट का टारगेट लेकर चलेंगे, तो 46,600 और उसके बाद 46,700 राउंड नंबर। तो ये हमारे कुछ लेवल्स होंगे अप साइड के लिए। तो ये हमारा यहाँ पर 600 फर्स्ट टारगेट और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 700 नेक्स्ट टारगेट होगा और 500 का हमारा स्ट्रॉन्ग लेवल होगा, इसको भी ध्यान रखें यहाँ पर ये। तो ये था एनालिसिस बैंक निफ्टी के लिए। अब देखते हैं बैंक निफ्टी ओपन कहाँ पर होता है, गैप अप या फिर गैप डाउन। देखिए फ्रेंड, चाहे गैप अप ओपन हो या फिर गैप डाउन ओपन हो, दोनों साइड में आपको क्या करना है, वेट करना है प्राइस एक्शन का या फिर किसी रेंज का। अगर गैप अप ओपन होता है और कोई रेंज बनाता है तो हम उसको ट्रेड करेंगे। रेंज बनने के बाद हो सकता है ब्रेक करे डाउन साइड तो हमें डाउन साइड का मूव देखने को मिल सकता है। अगर ब्रेक करेगा अप साइड तो अप साइड। अगर गैप डाउन ओपन होता है इस एरिया के आसपास तो जैसे अभी मैंने आपको बताया कि हो सकता है यहाँ पर सपोर्ट बनाए और मूव करे अप साइड। अगर मूव करेगा अप साइड तो हम अप साइड का ट्रेड प्लान करेंगे, अगर मूव करेगा डाउन साइड तो हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे, लेकिन दोनों साइड छोटी क्वांटिटी से। तो देखते हैं कल बैंक निफ्टी किस तरह से बिहेव करता है। चलिए अब देख लेते हैं निफ्टी फिफ्टी को। तो यहाँ पर अगर निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो निफ्टी फिफ्टी भी गैप अप ओपन हुआ। अगर फर्स्ट कैंडल को देखें तो फर्स्ट कैंडल यहाँ पर बनी रिजेक्शन वाली, यानी कि अगर देखें तो पहले तो फॉल दिखाया और उसके बाद डाउन साइड से रिजेक्शन ले लिया और काफ़ी देर जो है इसी कैंडल के अंदर यहाँ पर मूव करता रहा। लेकिन देखें तो यहाँ पर जैसे हाई को ब्रेक किया, सस्टेन किया और एक अच्छा खासा मूव हमें निफ्टी में भी देखने को मिला है। तो इंपॉर्टेंट हमारे पास क्या हर्डल्स है कल के लिए, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर मार्क कर लेते हैं आज का हाई 700, 20,700 राउंड नंबर और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये वाला लेवल होगा 20,655। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर अगर मार्क करें तो ये वाला एरिया निकल कर आ रहा है यहाँ पर इस एरिया के आसपास 20,600 अराउंड लेवल, यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ ये लेवल 20,600 के आसपास का। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर अगर मार्क करें तो आज का लो तो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और बीच में जो हर्डल है यहाँ पर एक छोटा सा अगर मार्क करें तो 630 अराउंड लेवल। तो ये कुछ लेवल्स है फ्रेंड अप साइड के लिए और ये डाउन साइड के लिए। यहाँ पर अगर मार्क करूँ तो इसको मार्क कर लेती हूँ यहाँ पर ये। तो ये कुछ लेवल्स हैं डाउन साइड के, तो यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ। यहाँ पर ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर देखिए प्राइस ओपन होने के बाद यहाँ पर डाउन आता है 655 का लेवल है, इसको ब्रेक करेगा तो यहाँ पर हमें डाउन साइड का मूव देखने को मिल सकता है, लेकिन छोटी क्वांटिटी से ही ट्रेड को प्लान करेगा। और उसका देखिए यहाँ पर नेक्स्ट हमारा 600 का राउंड नंबर, ये हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर Twenty thousand five sixty around level. तो ये कुछ लेवल्स है डाउन साइड के लिए। अब हम बात करें अगर अप साइड के लिए तो प्राइस अगर यहाँ कहीं पर ओपन होने के बाद ब्रेक करता है सेवन हंड्रेड के लेवल को, अगर सस्टेन कर जाता है तो हम यहाँ पर फिफ्टी पॉइंट का टारगेट लेकर चलेंगे। तो फर्स्ट टारगेट seven fifty around level यहाँ पर, और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर एट हंड्रेड का राउंड नंबर। अब देखिए निफ्टी, और देखिए निफ्टी जो है वो नया हाई बनाते हुए जा रहा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। निफ्टी फिफ्टी में डाउन साइड के लिए आपको क्या देखना है, प्राइस एक्शन देखना है फ्रेंड। प्राइस एक्शन मिलेगा पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर, जब प्राइस एक्शन चेंज होगा तभी हमारा व्यू क्या होगा, बेयरिश का। तो डाउन साइड के लिए हमें क्या चाहिए, प्राइस एक्शन। अभी हमें यहाँ पर कोई भी प्राइस एक्शन नहीं मिला है डाउन साइड के लिए। तो अप साइड हमारे पास जो हर्डल होगा यहाँ पर ये लेवल होगा सेवन फिफ्टी, और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर एट हंड्रेड का राउंड नंबर। अब देखना ये है कि गैप अप ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होता है। अगर गैप अप ओपन होता है हो सकता है प्राइस डाउन आए और यहाँ से फिर से सपोर्ट लेके मूव करे अप साइड के लिए। तो थोड़ा, थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट करना होगा, देखना होगा कि किस तरह से बिहेव कर रहा है, प्राइस एक्शन क्या बन रहा है, डाउन साइड के लिए बन रहा है या फिर यहाँ पर सपोर्ट बना रहा है अप साइड के लिए। तो ये सारी चीज़ों को देख कर ही आपको जो है ट्रेड प्लान करना है। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है, अगर साइडवेज ओपन होगा यानी इसी रेंज के अंदर ओपन होगा, ओपन होने के बाद यहाँ पर रुकने के बाद अगर ब्रेक करेगा अपसाइड तो हम अपसाइड का व्यू रखेंगे। अगर यहाँ पर ब्रेक करता है डाउन साइड तो हम यहाँ पर जो है डाउन साइड का व्यू रख सकते हैं। तो ये था एनालिसिस निफ्टी फिफ्टी के लिए। चलिए हम देख लेते हैं फिन निफ्टी को। तो यहाँ पर अगर हम फिन निफ्टी की बात करें तो फिन निफ्टी भी जो है अपना जो है एक नया हाई बना चुका है। अगर देखें तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखा है, जिस तरह से बैंक निफ्टी ने मूव किया है कि फर्स्ट कैंडल काफ़ी अच्छी बनी, बुलिश कैंडल, और यहाँ पर अगर देखें तो फर्स्ट कैंडल का लो ब्रेक नहीं किया, एक हाई लगाया, लगाने के बाद डाउन आ गया, सपोर्ट बनाया जहाँ पर ओपन हुआ था, और एक अच्छा खासा मूवमेंट यहाँ पर हमें फिन निफ्टी में भी देखने को मिला है। अब देखिए यहाँ पर मैंने कुछ लेवल्स ड्रॉ कर दिए हैं, तो इंपॉर्टेंट हमारे पास ये वाला एरिया होगा। अगर यहाँ ओपन होने के बाद डाउन आता है एट हंड्रेड के नीचे, ट्वेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड के नीचे सस्टेन करता है, तब हम यहाँ पर व्यू रख सकते हैं डाउन साइड के लिए। लेकिन जैसे अभी मैंने आपको बताया कि छोटी क्वांटिटी से, तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर सेवन फिफ्टी और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर सेवन हंड्रेड के आसपास का लेवल डाउन साइड देखने को मिल सकता है। चलिए यहाँ पर लेवल को मार्क कर देती हूँ। तो ये हमारे यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा सेवन फिफ्टी, उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर सेवन हंड्रेड का राउंड नंबर, और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर सिक्स फिफ्टी का लेवल। अप साइड हमारे पास देखिए टारगेट नहीं है तो हम यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी पॉइंट का टारगेट लेकर चलेंगे। तो नाइन फिफ्टी हमारा फर्स्ट टारगेट और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ट्वेंटी वन थाउजेंड का राउंड नंबर। अप साइड के लिए देखिए फ्रेंड यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। यहाँ पर रेंज बनने के बाद यानी कि थोड़ा सा टाइम स्पेंड करने के बाद अगर ब्रेक करेगा तो मूवमेंट यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। अगर गैप अप ओपन हो जाता है थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, हो सकता है प्राइस डाउन आए, इस एरिया के आसपास से सपोर्ट बना के फिर से मूव करे। इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि कल यहाँ पर जो है कैंडल किस तरह की बननी, फर्स्ट कैंडल सेलिंग प्रेशर है फर्स्ट कैंडल में, या फिर यहाँ पर वॉलेटाइल कैंडल, या फिर यहाँ पर डाउन आने के बाद सपोर्ट बना रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखकर चलनी है कल के लिए, क्योंकि कल है एक्सपायरी फिर निफ्टी की, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि आज काफ़ी अच्छा मूव ये कर चुका है। अगर मार्केट इसी रेंज के अंदर फंसा रहा, जैसे बैंक निफ्टी में मैंने आपको बताया कि यहाँ पर अगर देखें तो ये जो रैली आई है अगर इसको ब्रेक नहीं करेगा तो यहाँ पर आपको क्या मिल सकता है, या तो मार्केट वॉलेटाइल रह सकता है या फिर यहाँ पर एक छोटी सी रेंज बनाकर साइडवेज भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें आपको देख कर चलनी है क्योंकि आज ट्रेंडी मूव हमें देखने को मिल चुका है और मार्केट जो है वो नया हाई अपना बना रहा है। तो क्या कल भी कोई नया हाई बनेगा या फिर यहाँ पर मूवमेंट मिलेगा हमें डाउन साइड के लिए? तो चलिए अब देख लेते हैं कुछ स्टॉक्स को। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमारा जो स्टॉक है वो है टेक महिंद्रा। अगर देखें तो गैप अप ओपन होने के बाद फॉल देखने को मिला है। अभी क्या है, सपोर्ट ले रहा है और मूव करा अपसाइड। अभी देखिए फिफ्टी एम के ऊपर भी कैंडल ने क्लोज करना स्टार्ट कर दिया है। तो कल अगर ओपन होने के बाद ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का लेवल अगर इसको ब्रेक करना स्टार्ट कर देता है तो जो टारगेट होगा वो हम लेकर चलेंगे ट्वेल्व हंड्रेड थर्टी फोर, उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ट्वेल्व हंड्रेड थर्टी एट और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी थ्री का भी लेवल देखने को मिल सकता है टेक महिंद्रा में। अगर रिजेक्शन फेस करता है, डाउन आता है, तो देखिए यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन है, अगर इसको ब्रेक करने स्टार्ट कर देता है, यहाँ पर हमें प्राइस एक्शन अगर मिल जाता है तब हम डाउन साइड का सिनेरियो देख सकते हैं, जो लेकर जा सकता है अगर बात करें तो ट्वेल्व हंड्रेड नाइन के आसपास, और बीच में जो हर्डल बनेगा वो बनेगा ट्वेल्व हंड्रेड थर्टीन के आसपास। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर टेक महिंद्रा में इन लेवल्स को। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारे पास है टीवीएस मोटर। अगर इसकी बात करें तो यहाँ पर भी फॉल दिखाने के बाद अभी यहाँ पर अगर देखें तो एक छोटी सी रेंज बनाई हुई है, फिफ्टी एम के ऊपर मूव करा है। तो कल ओपन होने के बाद नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टीन का लेवल अगर इसको ब्रेक करके सस्टेन कर जाता है तो नेक्स्ट यहाँ पर नाइनटीन हंड्रेड फोर्टी फाइव का लेवल फिर से दिखा सकता है। लेकिन अगर रिजेक्शन फेस करता है, डाउन आता है, यहाँ पर क्या है फिफ्टी ई एम ए, तो एटीन हंड्रेड नाइनटी टू के नीचे अगर निकलता है तो फर्स्ट टारगेट एटीन हंड्रेड सेवेंटी एट और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर अगर बात करें तो एटीन हंड्रेड सिक्सटी के आसपास का भी सिनेरियो देखने को मिल सकता है टीवीएस मोटर में। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारे पास है आईआरसीटीसी। काफी अच्छा मूवमेंट दिखाया, अब गया डाउन आ गया, यहाँ पर अब गया, यहाँ से अभी क्या है रिजेक्शन लिया हुआ है, टाइम स्पेंड कर रहा है। अब देखिए अगर ब्रेक करता है डाउन साइड के लिए, यानी कि अगर डाउन आता है तो इंपॉर्टेंट क्या होगा सेवन हंड्रेड सेवनटीन, अगर इसको ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट यहाँ पर सेवन हंड्रेड थर्टीन का भी लेवल डाउन साइड देखने को मिल सकता है। अगर मूव करता है अप साइड, अगर यहाँ ओपन होने के बाद अगर मूवमेंट दिखाता है अप साइड और सेवन ट्वेंटी फोर का लेवल अगर ब्रेक करके सस्टेन कर जाता है तो सेवन हंड्रेड ट्वेंटी एट और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर सेवन हंड्रेड थर्टी थ्री का भी लेवल देखने को मिल सकता है आईआरसीटीसी में। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारे पास है एचडीएफसी बैंक। काफ़ी अच्छा मूव किया, गैप अप ओपन किया और काफ़ी अच्छी रैली हमें अपसाइड देखने को मिली है। अभी देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट हमारे पास क्या हर्डल है, अगर कल यहाँ ओपन होने के बाद सिक्सटीन हंड्रेड इलेवन का लेवल अगर उसको ब्रेक करके सस्टेन कर जाता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स का लेवल दिखा सकता है एचडीएफसी बैंक। लेकिन अगर यहाँ पर रिजेक्शन फेस करता है, डाउन आता है तो डाउन साइड यहाँ पर फिफ्टीन हंड्रेड नाइन्टी सेवन और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर फिफ्टीन हंड्रेड नाइन्टी और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर फिफ्टीन हंड्रेड एटी वन का भी लेवल देखने को मिल सकता है। फिलहाल जो व्यू है वो है बुलिश का। हो सकता है प्राइस यहाँ पर थोड़ा सा डाउन आए और यहाँ से सपोर्ट लेके फिर से मूव करे अपसाइड लिए, तो थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखिएगा एचडीएफसी बैंक में। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारे पास है एक्सिस बैंक, ये भी काफी अच्छा मूव कर रहा है और अगर देखें तो यहाँ से रिजेक्शन फेस किया, डाउन आ गया, अभी धीरे धीरे करके मूवमेंट दिखाया और अपने हाई के आसपास है। तो कल अगर ओपन होने के बाद इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी एट का लेवल अगर उसको ब्रेक करके सस्टेन करता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर जो हम लेकर चल सकते हैं वो लेकर चलेंगे इलेवन हंड्रेड फिफ्टी के आसपास। लेकिन अगर यहाँ पर डाउन आता है तो हमारे पास जो टारगेट होगा इलेवन हंड्रेड नाइन का लेवल डाउन साइड देखने को मिल सकता है। अगर इसको ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट यहाँ पर इलेवन हंड्रेड सॉरी वन थाउजेंड नाइन्टी एट का लेवल दिखा सकता है। डाउन साइड ये लेवल हमें देखने को मिल सकता है। बीच में फिफ्टी एम को जरूर ध्यान रखिएगा, हो सकता है प्राइस डाउन आए और फिफ्टी एम से सपोर्ट लेके फिर से मूव करे, तो इन सारी चीज़ों को ध्यान रखिएगा एक्सिस बैंक में। सो फ्रेंड ये थे स्टॉक्स। अगर आपको स्टॉक्स में ट्रेड करना है तो आप इन स्टॉक्स को देख सकते हो, जिसमें भी आपका रिस्क बने आप उसमें ट्रेड को प्लान कर सकते हो। तो देखते हैं कल बैंक निफ्टी और निफ्टी फिफ्टी कहाँ पर ओपन होते हैं। सबसे पहले तो ओपनिंग इंपॉर्टेंट है, गैप अप ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होता है, और जो भी नए लेवल्स होंगे वो मैं टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दूंगी। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ अपना टेलीग्राम चैनल। तो देखिए फ्रेंड ये है मेरा टेलीग्राम चैनल। इस तरह से लेवल्स ड्रॉ करती हूँ, ड्रॉ करके पोस्ट करती हूँ। आज मैंने अपना व्यू भी पोस्ट किया ग्यारह चालीस पे कि व्यू अभी भी क्या है, बुलिश का है, तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला बैंक निफ्टी में और निफ्टी फिफ्टी में भी। देखिए लेवल्स इस तरह से ड्रॉ करे, ड्रॉ करके पोस्ट किए थे। अब देखिए यहाँ पर ये है मेरा प्रीमियम ग्रुप। इस ग्रुप में भी देखिए मैं कोई कॉल पुट या फिर कोई टिप्स वगैरह प्रोवाइड नहीं करती हूँ, सिर्फ और सिर्फ जो भी इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं वो मैं पोस्ट करती हूँ। यहाँ पर मैं व्यू जरूर अपडेट करती रहती हूँ। जैसे तो देखिए ग्यारह चालीस पे मैंने पोस्ट किया कि व्यू बुलिश है, down side price action and day low break होने दो। डाउन साइड के लिए हमें क्या चाहिए था, प्राइस एक्शन या फिर डे लो ब्रेक होता तब हम व्यू रखते हैं डाउन साइड के लिए। उसके बाद अगर आप देखोगे तो बारह बज के तेरह मिनट पे काफ़ी अच्छा मूवमेंट हमें मिल चुका था अप साइड के लिए। और उसके बाद यहाँ पर मैंने पोस्ट किया बारह सत्रह पे मैंने पोस्ट किया कि एसएल को ट्रेल करते रहो, और उसके बाद फोर्टी सिक्स थाउजेंड का राउंड नंबर हमारा डन हो गया, यानी हमारा जो टारगेट था वो हमारा फोर्टी सिक्स थाउजेंड का लेवल था जो कि अचीव हुआ। और उसके बाद जैसे जैसे आपने ट्रेल किया होगा उस तरह से आपको पॉइंट देखने को मिले होंगे बैंक निफ्टी में। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर इस तरह से मैं अपडेट करती रहती हूँ, क्या मेरा व्यू है, आपको एसएल ट्रेल करना है या मार्केट साइडवेज हो सकता है, ये सारी चीज़ें जो है मैं इस प्रीमियम ग्रुप में अपडेट करती रहती हूँ, पोस्ट करती रहती हूँ। तो अगर आपको ज्वाइन करना है तो देखिए आपको उसके लिए कुछ भी पे नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना है। हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए किसी भी लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन करिए, उसमें दो चार ट्रेड करिए और उनका स्क्रीनशॉट सेंड करिए मेरे व्हाट्सअप नंबर पर, आपको इस ग्रुप में ऐड कर लिया जाएगा। और देखिए फ्रेंड ये सोचकर मत ज्वाइन करिएगा कि मैं आपको यहाँ पर कोई जो है कॉल पुट या फिर कोई टिप्स वगैरह प्रोवाइड करूँगी, सिर्फ और सिर्फ learning पर्पज से इंपॉर्टेंट लेवल्स और अपना व्यू यहाँ पर पोस्ट करती हूँ। तो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर ही एंड करेंगे। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching.